भारत में जो लोग ट्रक चलाते हैं उनके लिए एक अनूठी खबर। अब ऐसा ट्रक होगा जो कि काफी अत्याधुनिक, और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि उसके अंदर जो इंजन है वो इलेक्ट्रिक पावर से चलेगा। आखिरकार ये सब है क्या, इन सब के बारे में बातचीत करने के लिए खुद उसी कंपनी के एमडी हैं जो कंपनी ये ट्रक इंट्रोड्यूस कर रही है। आइए हम उन्हीं से बात करते हैं। हमारे साथ TEV कंपनी के एमडी हैं हिमांशु पटेल जी, आइए उन्हीं से बात करते हैं। हिमांशु जी, आपका NewsStation में स्वागत है। सर, यहाँ की अगर हम बात करें तो भारत में तो ट्रक लोग घबरा जाते हैं कि सड़क पे ट्रक चल रहा है, आप जो है बड़ा पावरफुल ट्रक लेके आ रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं?
हम जो कर रहे हैं ना वो सेफ्टी लेके भी चल रहे हैं चलेंगे। आ, इंडिया में आज आपने कुछ गलत नहीं बोला है कि कोई भी बोलते ट्रक एक्सपीरियंस के लिए वो बोलते कि नहीं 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 वो मेरे को नहीं अड़ना है। तो हमने जो बनाया है वो वेरी केयरफुली बनाया है कि कोई भी आदमी चला सकता है। वो नंबर वन जो है को जो पहले तो गियर बॉक्स होते थे, ऐसे ही लोग को गियर बॉक्स से बोलते हो बड़ा बड़ा गियर होता है तो वो लोग भाग जाते हैं। हमने जो तीन चार बटन बना दिया और जो हमने बनाया है फुली इलेक्ट्रिक बनाया है, एकदम स्मूथ है और विजिबिलिटी के लिए, लिए भी हमने बहुत केयरफुली हमने लगाया है, चार चार कैमरा लगाया है इसमें, दो कैमरा।
यानी तमाम तरीके की सुविधाओं के साथ ये ट्रक होगा। ट्रक दिखाइए, इस समय जो ट्रक है हमारे सामने है और यहाँ पर ये ट्रक लग रहा है कि जैसे बोलने जा रहा हो, इस तरीके का ट्रक, आंखें भी हैं, लगता है कि इसका बड़ा सा थोबड़ा है, मुंह एकदम अलग लग रहा है। क्या कहेंगे, इस तरीके की डिजाइन क्यों करवाया?
ए, ए, जो एरोडायनामिक्स बोलते हैं ना, इंडिया में कोई अ, अभी बहुत एरोडायनामिक्स फॉलो नहीं कर रहे हैं ट्रक्स में, वो एफिशिएंसी इफेक्ट होती है। तो जो हमने जो जैसे डिज़ाइन किया है वो एरोडायनामिक्स के लिए भी किया है और सेफ्टी के लिए भी किया है। आपको तो मालूम देख सकते हो आप, ग्लास ऑल ऊपर जाता है तो आपको विजिबिलिटी एक्स्ट्रा मिल, मिल रही है। जो विजिबिलिटी एक्स्ट्रा जो मिल रही है वो सेफ्टी के लिए कि आपको बाहर क-, क्या हो रहा है देखना चाहिए ना।
बाहर क्या हो रहा है, जो ट्रक में बैठा हुआ ड्राइवर उसको दिखेगा, रोड दिखेगी। अमूमन होता है कि जो ड्राइवर है अपने अंदाजे से चलता चला जाता है, सड़क पे जिसको बचना है वो बचे, ये वाली स्थिति होती है भारत के अंदर। यहाँ पर इस ट्रक की अगर हम बात करें तो भारत में और ढेर सारे ट्रक चलते हैं, डीजल से चल रहे हैं, आप Electric Truck लेके आ रहे हो, तो Electric Truck की क्या खासियत है और क्या फायदे हैं, जैसे अगर इसको हम दिखाएं तो?
सो एटी परसेंट फ्यूल का कॉस्ट जो होता है वो सेव हो जाएगा पहले तो। और दूसरा जो पा-, पार्ट है इस पर जो पावर है, कोई लैक पावर में लैक नहीं होता है, मीनिंग, uh, uh, फोर चार गुना पावर है जो डीजल से है। सो यस, क्योंकि डीजल इंजन जो होता है वो सिक्स हंड्रेड न्यूटन मीटर टॉर्क लगाता है, यह जो है twenty five hundred newton metre torque दे रहा है।
डीजल से चार गुना,
और बारह गियर का एक गियर बॉक्स हमने लगाया है। नॉर्मली होता है छः गियर का गियर बॉक्स, हमने बारह गियर लगाया है क्योंकि जो अपहिल जाना है इसमें भी कोई स्ट्रगल नहीं होनी चाहिए।
यानी बारह गियर की ये ट्रक है। सर, यहाँ पर मैं देख रहा था कि आप कह रहे हैं ये बैटरी से चलती है, तो इसमें बैटरी कहाँ लगाई हुई है? कहीं बैटरी नजर नहीं आ रही है।
अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि हमारा जो दूसरी जो कॉम्पिटिटर्स जो कंपेटिटर्स जो है वो सब लोग इधर ही बैटरी लगा रहे हैं। हमने तो जो सेफ्टी के लिए हमने अंदर बैटरी फ्रेम की अंदर बैटरी लगा दी क्योंकि कोई एक्सीडेंट साइड में करता है तो बैटरी से नहीं हिट होता है। इसके लिए हमने फ्रेम की अंदर बीच में हमने बैटरी लगाई है।
यानी आप समझिए, जो अमूमन ट्रक बन रहे हैं दुनिया भर में, उसमें यहाँ साइड में बैटरी लगाई जाती है, लेकिन यहाँ पर क्या है, फ्रेम के अंदर लगाई जा रही है। और मैंने सुना इसका फ्रेम भी बड़ा ज़बरदस्त बनाया है आप लोगों ने,
हाँ, तो नॉर्मली ये लोग इंडिया में फोर्टीन एम एम और सिक्सटीन एम एम की फ्रेम यूज़ करते हैं। हमने एटीन एम एम की थिकनेस फ्रेम ले, लेके बनाया।
ऐसा क्यों किया?
सेफ्टी लिए के लिए क्योंकि इंडिया में आप 45 टन बोलते हो तो लोग 55 टन लगाते थे और फिर आप जब टर्न मारते हो लेफ्ट टर्न के राइट टर्न तो फ्रेम बेंड हो जाती है और फ्लिप ओवर हो जाती है। सो फॉर सेफ्टी लिए के लिए हमने 18 एम एम लगाया और हमको मालूम है कि हमारी बैटरी बीच में है तो वो सेफ्टी के लिए भी एटीन एम एम यूज़ किया कि क्योंकि आपको कोई साइड इम्पैक्ट होती है तो ये बेंड नहीं होनी चाहिए।
तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं इसका फ्रेम काफ़ी मजबूत है, इतना मजबूत है अगर कोई एक्सीडेंट भी होता है तो इसके बेंड होने के चांसेज कम है, ये कहा जा सकता है। सर एक और चीज़ मैं जानना चाह रहा था, अमूमन जब बैटरी की बात आती है तो बैटरी ऑपरेटेड जो चीज़ें हैं, लोग कहते हैं कि भारत में गर्मी बहुत है, बैटरी से जो है आग लग जाएगी, तो उस तरीके की जो आशंकाएं हैं उनको कैसे आप जो है निर्मूल करेंगे?
सो, हमारे पास तो तेरह साल एक्सपीरियंस था battery lithium battery cell manufacturing के लिए, तो हमको हमारे पास नॉलेज है, तेरह साल का नॉलेज है ये बैटरी लिथियम कैसे हैंडल करना, कैसे इसको मॉनिटर करना, कैसे इसको मेंटेन करना, वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। और वही चीज़ हम एक्सपीरियंस लेके हमारे हमने तो बारह तेरह साल से हम बैटरी यूज़ कर रहे हैं, दुबई में भी यूज़ किया है और नेगेटिव फोर्टी डिग्रीज जो नॉर्दर्न अल्बर्टा में है वो भी हमने यूज़ किया है। सो, हमारे पास जो एक्सपीरियंस था वही एक्सपीरियंस हमने इधर यूज़ किया है, जो मेक श्योर करने के लिए कि जो जो क्रूशियल पॉइंट्स है इसको कैसे कंट्रोल सकता है।
तो आप समझिए कि एक लंबा अनुभव है इनकी कंपनी का कि जिसमें जो बैटरी बनाने का बड़ा लंबा अनुभव। और लिथियम की बात करते हैं, भारत में भी रियासी में जो है लिथियम का एक बड़ा भंडार मिला है, तो ये जो बैटरी आएंगी वो भारत में बनेंगी या बाहर से आएंगी?
हमारा डेफिनेटली 110% गोल इंडिया के है, इंडिया की बैटरी यूज़ करना है, इंडिया में मेड करके यूज़ करना है।
भारत में बनी हुई चीज़ों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। अगर इस पूरे ट्रक की बात करें तो इसका कितना हिस्सा जो है Make in India है?
बट क्लोज टू 80-85% होगा अभी, Seventy to eighty percent hundred percent होगा इसमें इंडिया में बनेगा।
अस्सी percent. तो भारत में इससे रोजगार भी बढ़ेंगे,
हंड्रेड परसेंट ये फ्रेम जो है वो भी इंडिया में बनी है, ये कैबिन जो है वो भी इंडिया में बनेगी, व्हील्स जो है वो भी इंडिया में बनी होगी, टैंक्स है वो भी इंडिया की होगी, सब कुछ इंडिया के होना चाहिए।
सब कुछ इंडिया का। Make in India को आप ज़बरदस्त तरीके से बढ़ावा देंगे। कितना इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं इसके लिए?
टोटली हमने तो ऑलरेडी रफली अबाउट सेवेंटी करोड़ तो ऑलरेडी हमने लगाया है और hundred and fifty two hundred crore तो ऑलरेडी हमारा प्लानिंग है कि नेक्स्ट एक साल दो साल में हम hundred hundred fifty two hundred crore already लगाएंगे। टोटल गोल है छः सौ करोड़, छः सौ करोड़ का होगा।
हिमांशु जी, एक और चीज़ है, जब भारत की बात करते हैं तो भारत में बड़े-बड़े जो है फ्लीट ऑपरेटर्स हैं, काम भी बढ़ता चला जा रहा है और इकोनॉमिक ग्रोथ भी बड़ा ज़बरदस्त है इस वक्त। तो एक जो कंपटीशन होता है, जो, जो डीजल वाले ट्रक चल रहे हैं, तो वो कहेंगे कि डीजल की तो हर जगह जो है सर्विस हो जाएगी, आप ये Electric Truck लोगे इसकी कोई सर्विस नहीं होनी है, परेशानी में फंस जाओगे। तो उसको कैसे जो है आप लोग इ-, इ-, इस समस्या को कैसे, अ, टैकल कर रहे हैं?
सो, जितने लार्ज फ्लीट ओनर्स हैं वो लोग के लिए पास फ्लीट मैनेजमेंट होती है, और जो फ्लीट मैनेजमेंट जो है इसके लिए हमने सॉफ्टवेयर बनाया है, जो आउटसाइड सॉफ्टवेयर बोलते हैं, मेंटेनेंस सॉफ्टवेयर। वो सॉफ्टवेयर से आपको तुरंत मालूम हो जाता है कि प्रॉब्लम क्या है, और आप हमको फ़ोन करेंगे तो हम आपको तुरंत बता सकते हैं टेक्नीशियन को कि कैसे इसको हैंडल करना और इसको सर्विस कराना है, कुछ हमारा एक्सपर्टीज़ के सर्विस चाहिए तो वो वो वेरी लिटिल पॉइंट्स होते हैं कि जो इसमें होता है ऐसे। पर आप फिर हमारा जितना डीलरशिप्स के जो टाइप्स है वो सब लोग को आपको सर्विस कर सकते हैं।
हिमांशु जी, अगर हम बात करें तो Kheda में जो आपकी फैसिलिटी है, यहाँ कितने ट्रक बनाने का इरादा है आपका?
सो, अभी तो हम एक बनाया और अब नाइन ट्रक्स बना रहे हैं, और इसके पीछे हम तीन सौ ट्रक पर मंथ बनाएंगे इधर पायलट प्रोजेक्ट।
ती-, तीन सौ ट्रक पर मंथ।
हाँ।
अच्छा, यहाँ की अगर हम बात करें तो यहाँ जो ट्रक इस समय इस कैटेगरी में चल रहे हैं, यानी पैंतालीस टन की कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं, तो उनकी कीमत क्या है डीजल में और आपका ट्रक किस कीमत में पड़ रहा है?
So it all depends. India में तो बहुत डिफरेंट गेजेस होता है। एक आती है सेवेंटी लैक्स की और दूसरी आती है वन वन पॉइंट वन करोड़ की, वो डीजल की ट्रक्स, और हमारी होगी वन पॉइंट टू करोड़ की इलेक्ट्रिक।
इलेक्ट्रिक तो म-, महंगी पड़ेगी, लेकिन आप कह रहे हैं कि इसका जो है चलाना जो है सस्ता पड़ेगा, कैसे?
क्योंकि इलेक्ट्रिक का जो कॉस्ट है और जो डीजल का जो कॉस्ट है बहुत फ़र्क है इसमें।
साल भर में कितना फ़र्क आ जाता है?
रफली अबाउट क्लोज टू सिक्सटी सेवेंटी लैक्स आराम से।
साठ सत्तर लाख जो है ये इकोनॉमिकल पड़ेगी।
हाँ।
अच्छा, कितने दिनों के लिए कोई वारंटी देते हैं या गारंटी देते हैं इस ट्रक के लिए?
हमारा जो वारंटी होगा पाँच साल का तो गारंटीड है कि पाँच साल की वारंटी हम देंगे इसमें।
किस चीज़ पे, बैटरी पे या इंजन पे?
इंजन, ट्रांसमिशन, जो ट्रक की इंटायर ट्रक की पाँच साल की तो होगी, और बैटरी जो होगी वो डिपेंड्स ऑन कैसे आप यूज़ कर रहे हो।
और अभी की अगर हम बात करें तो कितने जो है ऑर्डर बुक हो चुके हैं आपके?
ट्वेंटी टू थाउजेंड तो ऑलरेडी ऑलरेडी ऑर्डर्ड है, नॉन रिवोकेबल परचेस ऑर्डर्स है।
यानी बाईस हज़ार ट्रक बुक हो चुके हैं।
हाँ, हो गए, क्योंकि हमने चालू किया था तीन साल पहले, और तीन साल से हम ऐसे ही टेस्ट कर रहे हैं कि मेक श्योर कि इंडिया में जो ट्रक हम लाएंगे कोई भी इश्यूज आना नहीं चाहिए। हमने बहुत आर एन डी किया है, हमने बहुत समझ के का ये ट्रक बनाया है।
तो ये बाईस हज़ार ट्रक कितने दिनों में सप्लाई कर देंगे?
टाइम तो लगेगा, दो तीन साल तो निकल जाएंगे हमको।
दो तीन साल के अंदर ये ट्रक की सप्लाई हो जाएगी। आपका ढेर सारा धन्यवाद NewsStation से बातचीत के लिए।
Thank you.
तो यहाँ पर आप समझिए, एक बड़ा कदम है। बड़ा कदम इसलिए है क्योंकि भारत की अगर हम बात करेंगे तो ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहा है और बड़े स्तर पर जा रहा है। दुनिया भर में ये चीज़ें बड़ी तेज़ी से हो रही हैं, क्योंकि ईवी ट्रक्स की अगर हम बात करेंगे तो आने वाले दिनों में ये सच्चाई है, ये हकीकत है और ये ट्रक कहीं ना कहीं भारत की सड़कों पर दौड़ेंगे तमाम अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Kheda, अहमदाबाद।